नमस्कार आदाब, आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK, आपके साथ मैं मोहम्मद अफजल आलम। आज जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं वो दर्दनाक और खौफनाक वीडियो, उसे देखकर शायद आप रात भर सो ना सके, चैन से नींद नहीं आए। और जब भी वो दर्दनाक वीडियो को आप देखेंगे, याद करेंगे, आप अंदर से हिल जाएंगे, सहम उठेंगे, आपको झकझोर कर रख देगा, आपके दिल को दहला देगी ये तस्वीर, ये वीडियो। हम बातें बाद में बताएंगे, पहले आप वो वीडियो देखिए कि आखिर है क्या, जरा देखिए एक बार।
पूरा बढ़िया से दोनों का चेहरा आना चाहिए।
हाँ हाँ दोनों का चेहरा।
अपना नाम क्या नाम है तेरा?
आसिफ।
आसिफ। बाप का नाम?
हबीब।
इस मंदिर में क्या कर रहा है? मंदिर में क्या कर रहा है?
मंदिर में पानी पीना आए थे।
ये वीडियो है देश की राजधानी दिल्ली से सटे जिला उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद की। जी हाँ, और डासना एक क्षेत्र जो गाजियाबाद का एक इलाका है और डासना देवी मंदिर के पास की ये घटना है। एक शख्स, एक मासूम सा बच्चा पानी पीने के लिए जाता है मंदिर में, वहां पर उसकी, उसकी पिटाई की जाती है। कितनी बेरहमी से, दर्दनाक तरीके से और कितनी निर्ममता और बर्बरता के साथ आपने देखा वो तस्वीर। उस शख्स, उस लड़के, उस मासूम बच्चे से पूछा जाता है कि तुम्हारा नाम क्या है, तो वो बताता है मोहम्मद आसिफ। उसके बाद आपने दे वो, वो तुम क्यों आए थे, तो पानी पीने के लिए। जवाब उस बच्चे का था पानी पीने के लिए आया था। इसके बाद वो आपने देखा कि कैसी उसकी पिटाई की गई, कितनी बेरहमी से। अब आपको बता दें कि दरअसल वो जो शख्स पिटाई कर रहा है वो कौन है और किस संगठन से जुड़ा हुआ है, उसके पीछे की मकसद क्या, आखिर क्यों कोई किसी शख्स ने मंदिर में जा, मंदिर में पानी पीने की वजह से मारा। अब ये भी जान ले, इस शख्स का जो, जो जिसने पिटाई की उसका नाम है श्रृंगी नंद यादव, जो बिहार के भागलपुर का रहने वाला है और ये पेशे से इंजीनियर है, बीटेक किया हुआ है। लेकिन इसको प्रेरणा कहाँ से मिली, इतनी घृणा और नफरत करने की, सांप्रदायिक माहौल कैसे मिला इसको, ये भी हम बताएंगे। लेकिन आपने देखा और शायद इतिहास में आपने कभी नहीं देखा होगा कि कोई बच्चा, कोई मुस्लिम मस्जिद में अगर, मंदिर में अगर पानी पीने जाता हो, मंदिर में बैठने जाता हो, तो इस तरीके से बेरहमी से पिटाई हो। क्या यही हमारा न्यू इंडिया है, जो हमारे देश की खूबसूरती और गंगा जमुनी तहजीब थी, उस पर पूरी तरीके से दाग दाग किया गया है, तार तार किया गया है, चोट पहुंची है। जो पूरी दुनिया में ये जो वीडियो वायरल हो रहा है, पूरी बहुत ही तेजी के साथ वायरल हो रहा है। हिंदू एकता संघ जिस इंस्टाग्राम पे एक पेज है, उस वीडियो पर, इस, उस पेज पर इस वीडियो को अपलोड किया गया। उसके बाद ये वीडियो खूब वायरल हो गया और इस वीडियो के वायरल होने के बाद गाजियाबाद पुलिस ने हर, गाजियाबाद पुलिस तुरंत हरकत में आती है और उस शख्स को गिरफ्तार करती है। गाजियाबाद पुलिस का कहना है, उपरोक्त वीडियो के तत्काल संज्ञान लेकर टीम गठित कर मारपीट करने वाले व्यक्ति श्रृंगी नंद यादव पुत्र अश्वनी कुमार यादव निवासी गोपालपुर थाना संबारा भागलपुर बिहार के हिरासत में लिया गया है एवं मुकदमा पंजीकरण वैधानिक कार्रवाई संबंधी प्रक्रिया प्रचलित की गई है। ये बात गाजियाबाद पुलिस की तरफ से की गई है कि अब कानूनी कार्रवाई की जा रही है, उसको गिरफ्तार कर लिया गया है तुरंत। और जो लड़का बिहार के भागलपुर का रहने वाला है और उस लड़की, जिस लड़की की पिटाई हुई है, उस लड़की को भी खोजा जा रहा है। इस पर राजनीतिक प्रतिक्रिया क्या है वो भी मैं आपको बता दूं। AAM ADMI PARTY के राज्यसभा सांसद संजय सिंह कहते हैं, मंदिर में एक मुस्लिम लड़के, लड़के ने पानी पी लिया, उसको बुरी तरह से पीटा गया।
ये किस रामायण, गीता या वेद का ज्ञान है? ये कौन सा वसुधैव कुटुंबकम है? ये संजय सिंह ने कहा कि हमारे देश की जो खूबसूरती है वसुधैव कुटुंबकम, कि पूरी दुनिया एक परिवार है। ये कहाँ लिखा गया कि कोई मुस्लिम मुस्लिम बच्चा पानी पीने जाता हो मंदिर में तो उसको मारा पीटा जाए? किस किताब में, गीता में, वेद में कहाँ लिखा गया? वहीं एक Twitter user punish anti farmer BJP, वो लिखते हैं, मंदिर में प्रवेश पर किसी को इस तरह पीटना किस धर्म में लिखा है? संघियों ने हिंदू धर्म को बदनाम कर दिया है। और आगे लोगों की प्रतिक्रिया मैं बता रहा हूं। वहीं एक ट्विटर यूजर है संजय राघव, वो लिखते हैं, अगर ये वीडियो देखकर आप चैन से सो सकते हैं तो ना आप मनुष्य बचे हैं और ना ही आपके भीतर मनुष्यता बची है। लानत है उन नेताओं पर जिन्होंने अपनी सत्ता के लिए देश यहाँ तक पहुंच, देश को यहाँ तक पहुंचा दिया। ये संजय राघव लिखते हैं। वहीं प्रशांत कनौजिया जो काफी एक्टिव रहते हैं ट्विटर SOCIAL MEDIA पर, वो लिखते हैं, मंदिर से पानी पीना अब तक दलितों के लिए प्रतिबंधित था, अब मुसलमानों के लिए भी हो गया है। और वहीं हंस राज मीना है जिन ट्विटर में SOCIAL MEDIA पर खूब खूब एक्टिव रहते हैं, वो भी लिखते हैं, पिछले छह सालों में भाजपा के बोए गए नफरत के बीज विषैले पौधे बनकर इंसानों पर कहर बनकर टूट रहे हैं। ये दृश्य बेहद शर्मनाक है। तो SOCIAL MEDIA पर ये वायरल होने के बाद जो लोगों का प्रतिक्रिया है वो आप देख रहे हैं कि किस तरीके से फूट पड़ा है। और कहीं ना कहीं जो हमारे देश की गंगा जमनी तहजीब और एकता, अखंडता, संपूर्णता है, उसको चोट पहुंचा है, धक्का लगा है। एक के बाद एक देख सकते हैं कि किस तरह की घटना हमारे देश में हो रही है। अभी एक सप्ताह के अंदर दो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं ने भारत की भारत की लोकतंत्र पर लेकर किस तरह की टिप्पणी की रिपोर्ट दिया, उसके बाद जो आप हमने आपको कल भी बताया था कि कहा कि भारत चुनावी लोकतंत्र न रहकर तानाशाही लोकतंत्र हो गया। उसके पीछे कारण क्या बताया था कि भेदभावपूर्ण हो रहा है अल्पसंख्यकों के साथ में, और जो छात्र, जो एक्टिविस्ट सरकार से आवाज बुलंद कर, सरकार के खिलाफ आवाज बुलंद करते हैं, उन्हें गिरफ्तार कर लिया था। यूएपीए के तहत राजद्रोह पर मुकदमा दर्ज कर दिया जाता है। उसके बाद हमारी GODI MEDIA किस तरह से बिल, बिलबिला रही थी, आपने देखा कि किसी अंतर्राष्ट्रीय संस्था के कुछ कहने से क्या हो जाएगा, हमारे देश की जो तहजीब है, जो संस्कृति है, वो खत्म हो जाएगी। लेकिन आप देख सकते हैं कि क्या नजारा है, क्या तस्वीर है। मंदिर, मस्जिद, ये तो हमारे देश की खूबसूरती है। वहां उस चौखट पर, उस दरबार में हर वो शख्स जाता है, हर वो बेसहारा इंसान जाता है जिसका इस दुनिया में कोई सहारा ना होता, और हर कोई इसी उम्मीद और मनोकामना से जाता है कि उसकी मनोकामना पूरी होगी। आज वो शख्स, वो प्यासा, वो छोटा सा मासूम सा बच्चा, उसे क्या पता कि मंदिर में इस तरीके की हरकत, इस तरह की घटना होगी, भेदभाव होगा, मारा जाएगा, पीटा जाएगा। वो उस उम्मीद से गया था कि हमारे यहाँ प्यास बुझेगी, पानी भी पी लिया, लेकिन हाय, नफरत के नफरत चिंटू नफरती चिंटू ने किस तरीके से उस बच्चे को बेरहमी से मारा, ये हम सब ने देखा। क्या यही हमारा न्यू इंडिया है? क्या इसी ये जो हमारे देश की जो खूबसूरती थी किस तरीके से बिगाड़ कर रख दिया है? ये आए दिन हम लोगों को शर्मसार करना पड़, होना पड़ता है। क्या इसी दिन के लिए मोदी जी आए थे जिन्होंने नारा दिया था सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास?
अब ये जो शख्स है जिसने पिटाई की है श्रृंगा श्रृंगानंद यादव, आखिर उसको प्रेरणा कहाँ से मिली है? अल्ट न्यूज के जो मोहम्मद जुबैर हैं वो वो बताते हैं कि आखिर इस शख्स को प्रेरणा कहाँ से मिली। इस शख्स को प्रेरणा जो मिली है वो अपने रिसर्च में बताते हैं, श्रृंगीनंद यादव को प्रेरणा मिली है डासना मंदिर के महंत यति नरसिंह नरसिंहानंद सरस्वती से। जी हाँ, वहाँ पर किस तरह से ट्रेनिंग दी जाती है, मुसलमानों के खिलाफ किस तरह से भड़काया जाता है, उस पर उन्होंने रिसर्च करके दिया है और बताया कि कैसे कैसे कट्टर बनाया जा रहा है। वो भी उन्होंने बताया कि इससे प्रेरणा मिल रही है। तो क्या हमारे देश की जो गंगा जमनी तहजीब, हिंदू मुस्लिम एकता और भाईचारा का, का जो हम लोग गीत गाते हैं, ज्ञान देते हैं, सिर्फ सब बकवास है? खुले आम तौर पर इस तरह की घटना होती जा रही है। पहले मॉब लिंचिंग गाय के नाम पर होती थी, बीफ के नाम पर होती है, अब पानी पीने के नाम पर भी हो रहा है। ये कहीं ना कहीं अपने आप में शर्मसार घट करने वाली घटना है। तो बस मैं अपनी बातों को अंत करता हूँ एक शेर के साथ। वो राम की खिचड़ी भी खाता है, रहीम का रहीम की खीर भी खाता है, वो भूखा है जनाब, उससे कहाँ मजहब समझ आता है। ये हमारे देश की सच्चाई है, लेकिन हो क्या रहा है हम सब देख रहे हैं। इस वीडियो को शेयर कीजिए और उम्मीद करते हैं कि इसको हमारी पुलिस, उत्तर प्रदेश पुलिस कड़ी से कड़ी सज़ा देगी और ताकि नज़ीर पेश हो सके, दो कोई ऐसी दोबारा घटना ना घटे। ना कि जो वो शख्स जो शाहीन बाग में और जामिया में, जामिया मिलिया इस्लामिया के छात्रों पर गोली आकर चलाता है और फिर बाद में वो चला जाता है BJP में शामिल होने के लिए। ऐसा मुझे उम्मी-, मैं उम्मीद करता हूँ कि ऐसा ना हो, इसे सबक सिखाया जाए। जिस तरीके से सारे लोग खड़े हैं आज, उसी तरीके से जब, अ, अ, देखना ये भी इम्पो-, महत्वपूर्ण होगा कि क्या इसको सज़ा मिलती है या नहीं। हम उम्मीद करते हैं कि इसको सज़ा मिले ताकि कोई दूसरा बंदा, कोई दूसरा शख्स ऐसी हिमाकत ना कर सके। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएँ, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएँ। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें।